अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी वनीला स्पंज की रेसिपी। तो चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। वन पाउंड हमने केक के लिए स्पंज रेडी करना है। उसके लिए दो अदद हमने ले लेने हैं एग्स। उनको एक मिनट के लिए हमने बीट करना है। स्लो स्पीड पे एक मिनट के लिए बीट करेंगे। उसके बाद इसकी स्पीड जो है एक नंबर और बढ़ा देंगे। अब हमने इसमें थोड़ी थोड़ी करके चीनी ऐड कर लेनी है, जो कि हमने ली है सौ ग्राम। हंड्रेड ग्राम्स इसमें चीनी ऐड कर देनी है थोड़ी थोड़ी करके और एक मिनट बाद फिर से इसकी स्पीड थोड़ी और बढ़ानी है। एकदम से हमने इसकी स्पीड जो है नहीं बढ़ानी। अब हमने इसके अंदर ऑयल ऐड किया जो कि वन फोर्थ कप था, यानी कि एक चौथाई कप। इस तरह से एक एक मिनट के बाद इसकी स्पीड बढ़ानी है और पाँच से सात मिनट तक इसको बीट कर लेना है। अब इसके अंदर ऐड करना है one fourth teaspoon vanilla essence और वन फोर्थ टी स्पून ही इसमें ऐड करना है लेमन एसेंस। लेमन एसेंस से इस स्पॉन्ज की रेसिपी जो है बिल्कुल ऐसी होगी जैसे आपको बेकरी से मिलता है स्पॉन्ज। अब हमने इसके अंदर ऐड करना है मैदा फ्लोर, जो कि हमने वन हंड्रेड ग्राम्स ही लिया है। जितनी हमने चीनी ली उतना ही हमने मैदा लेना है और इसको छान लेना है। इसमें ऐड किया हुआ है वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। अब हमने इसको ग्रीस किए हुए पैन में डालना है और प्री हीटेड पतीले में बेक कर लेना है तकरीबन फोर्टी मिनट्स के लिए। तो ये देखें फोर्टी मिनट्स के बाद ज़बरदस्त सा हमारा स्पॉन्ज है वो बेक होकर तैयार हो चुका है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसकी साइड्स को अलग करेंगे और इसको डीमोल्ड कर लेंगे। तो ये देखें ज़बरदस्त सा हमारा स्पॉन्ज रेडी है। इसके ऊपर हम क्रीम वर्क करेंगे। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.